Janmashtami Shri Krishna ji के जन्मदिन, पाँच हजार दो सौ उनचासवां जन्मदिन है उनका, मतलब 5248 साल पहले भाद्रपद मास के Krishna पक्ष के अष्टमी की तिथि पर Shri Krishna का जन्म हुआ था। संसार में बहुत सारे लोग अपने से ज़्यादा कम्युनिटी पर, सोसाइटी पर या ओवरऑल ह्यूमैनिटी की भलाई के लिए काम करते हैं, और वही लोग धीरे-धीरे इतिहास में, हिस्ट्री में जाकर के हम उनको शुरू-शुरू में महापुरुष, बाद में भगवान बोलने लगते हैं। भगवान शब्द का अर्थ भी संस्कृत में यही है, ऐश्वर्यस्य समग्रस्य धर्मस्य यशसः श्रियः ज्ञान वैराग्ययोश्चैव षण्णाम भग इति कथ्यते। जिस व्यक्ति के पास ये छह में से कोई एक गुण या छह गुण हो, उसे हमारे यहाँ भगवान कहा जाता है। बहुत ज़्यादा प्रॉस्परस हो, जिसके कैरेक्टर में धर्म या जो यूनिवर्सल ड्यूटीज है या वैल्यूज है, वर्च्यूज है, जो उसकी लाइफ में झलकता हो, यश, अच्छे यश वाला हो, ज्ञान पूरी तरह एनलाइटेंड हो, और वैराग्य संसार में होते हुए भी जो डिटैच लाइफ जीता हो, इस तरह के छह गुण वाले लोगों को भगवान कहते हैं। तो Shri Krishna के जीवन भी उन्हीं चीजों से भरा हुआ था। अगर Mahabharat को हम पढ़ें, अ, हमेशा अंडरलाइनिंग रखिए, जब Krishna के चरित्र पढ़ना हो, जानना हो, Mahabharat पढ़ें। जब राम को समझना हो तो वाल्मीकि रामायण पढ़ें। वो इसीलिए जोर दे के थोड़े बोलने पड़ता है क्योंकि ये शायद दुनिया में पहली कम्युनिटी है हम लोग जो अपने भगवानों को, आइडियल लोगों को हम बहुत बदनाम करते हैं। तो Shri Krishna के बारे में जिस तरह के लोग बातें करते हैं या जिस तरह के प्रवचन किया जाता है, जिन ग्रंथों को कोट करके किया जाता है जो कि हजार, बारह सौ, पंद्रह सौ साल पहले लिखे गए, वैसे ही किसी अनजान कवियों के द्वारा जिसको व्यास के नाम पर पॉपुलराइज किया गया, जिसे राम और Krishna को बदनाम हमने ज़्यादा किया। इसीलिए ये सजेशन है, जब भी आप Krishna को समझना चाहें, Mahabharat में Krishna को ढूंढे, न कि Bhagavat, Harivans Puran, विष्णु पुराण आदि पौराणिक कथाएं जो मोस्ट ऑफ माइथोलॉजिकल और, और, अ, इमेजिनरी हैं। इमेजिनरी हो भी, अगर किसी से, अगर किसी से, किसी का उससे ग्लोरिफिकेशन होता है दैट्स फाइन, पर अगर उससे किसी को आप बदनाम करते हैं, it's not a good sign. और खास करके जो हमारे अपने एडोरेबल है, पूजनीय है, उनके बारे में गंदे गंदे शब्द बोल के हम कहें कि हम उसकी पूजा कर रहे हैं, जैसे राधा रमण है ना, गोपी वस्त्र हरण, इस तरह की उटपटांग बातें सिर्फ अनपढ़ और बेवकूफ लोग भी कह सकते हैं। इसीलिए ये ध्यान देना जरूरी है। Mahabharat में Krishna का चरित्र जिस तरह के स्पॉटलेस है, स्टेनलेस है, महर्षि व्यास जो Krishna की हिस्ट्री लिखते हैं वो जब आप पढ़ेंगे तो आपके रोए रोए भी खड़े हो जाएंगे। आपको गर्व होगा कि आप कैसे कैसे पूर्वज के वंशधर हैं। Krishna की खुद की भाषा में यदा यदा ही धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत अभ्युत्थानम अधर्मस्य तदात्मानं सृजाम्यहम्। जब जब भी अधर्म का अधर्म बढ़ता है, धर्म नाश होता है, अच्छे लोगों का कमी होती है, बुरे लोग ज्यादा हावी होते हैं, मैं बार बार जन्म लेता हूं। मैं मतलब कोई भी सेंसिटिव पर्सन जिसके अंदर ये तड़प हो, जो अन्याय को देख नहीं सके, बुराइयों को देख नहीं सके, वो हमेशा यही कहता है कि मैं इस जीवन में क्या अगले जन्मों तक मुझे जन्म मिले कि मैं इस काम के लिए पैदा हूं। आप अगर इसको कंटेम्प्ररी वे में देखना चाहें, आप भारत की आज़ादी की लड़ाई में देखिए, जो शहीद होने वाले लोग थे, वो भगत सिंह हो, राजगुरु हो, कोई भी हो, उनकी आप स्टेटमेंट देखें, हर कोई मरने से पहले यही बोल के गया कि मैं बार बार इस यही जन्म लेना चाहता हूं इस देश को आज़ादी के लिए। ये एक बहुत यूनिवर्सल स्टेटमेंट है जिसके अंदर तड़प है अब किसी चीज को पाने के लिए, किसी चीज को ठीक करने के लिए, वो यही स्टेटमेंट देता है। और जब आप Krishna के चरित्र को देखेंगे, हम कोशिश करेंगे आज थोड़े से समय में उनके कुछ चरित्र को समझने के लिए Janmashtami पर, कि कैसे उनके जन्म से लेकर मृत्यु तक हर पल उन्होंने दूसरों की भलाई के लिए लाइफ को सैक्रिफाइस किया, जहां वो खुद कहीं नहीं रहे। पहले जन्म शुरू करते हैं। जन्म से उनके 3228 बीसी, मतलब आज से 5248 साल पहले Mathura में Krishna का जन्म होता है। कहाँ पर होता है पता है ना? जेल में। जेल में पैदा होते हैं। और जेल में पैदा होने वाला वो बच्चा आगे जाकर के पूरी ह्यूमन काइंड को, मानवता को अपने जीते जी तो जो उन्होंने काम किया, उसके बाद भी उनके चरित्र, उनके जो कैरेक्टर है, मैं Bhagavat वाला कैरेक्टर नहीं कह रहा हूं, है ना, जो Mahabharat में जो कैरेक्टर वर्णित है अपने कैरेक्टर से, और गीता नामक जो ग्रंथ उन्होंने फिलोसॉफिकल ग्रंथ लिखा, ग्रंथ से पूरे दुनिया को सिखाने के लिए आज भी गीता उतनी ही कंटेम्प्ररी है।
लाइफ के हजारों प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए गीता काम आता है। और Krishna के चरित्र भी आप अगर पढ़ें, अगेन मैं रिपीट करूं, जो आप टीवी में या बाबाओं के द्वारा सुनते हैं वो नहीं, जो रियल Mahabharat में बताया गया चरित्र, तो फिर आपको आपके लाइफ के हजारों प्रॉब्लम का सोल्यूशन मिलेगा। देवकी और वसुदेव कंस के कारण फिर उनको ट्रांसफर करते हैं गोप में, जहां वो उनको कोई मार ना सके। Krishna बड़े होते हैं तो जैसे कि उस समय की परंपरा थी या सिस्टम था, तो बच्चे, जैसे आपके बच्चे स्कूल जाते हैं तो पहले गुरुकुल जाते थे, और गुरुकुल जाने से पहले क्या होता था, तो उनके उपनयन संस्कार जो कि गर्ग मुनि ने कराया, और उसके बाद वो संदीपनी ऋषि के गुरुकुल में जाकर के दोनों उनके बड़े भाई बलराम और Krishna बाकी बच्चों के साथ पढ़ाई लिखाई की। Krishna का चरित्र अगर हम Mahabharat में देखें, जैसे कि खुद व्यास, अगर आप गीता पढ़ते हैं, गीता की जो लास्ट श्लोक है इसमें महर्षि व्यास खुद कहते हैं, यत्र योगेश्वर Krishna यत्र पार्थ धनुर्धरः तत्र श्रीर्विजयो भूतिर ध्रुवा नीतिर्मतिर्मम। जिस तरफ योगेश्वर, योगियों में श्रेष्ठ सबसे बड़ा योगी Krishna हो, जहां सबसे बड़ा वॉरियर अर्जुन हो जिस साइड में, वहां जीतना पक्का है। ये जो महर्षि व्यास जिन्होंने Mahabharat लिखा, ये भी ध्यान रखिए आपके इंफॉर्मेशन के लिए, महर्षि व्यास ने पुराण नहीं लिखा है। महर्षि व्यास के तीन ही ग्रंथ हैं, Mahabharat, ब्रह्मसूत्र वेदांत दर्शन और योग सूत्र के व्यास भाष्य। तो महर्षि व्यास अपने Mahabharat में अनेक स्थलों पर Krishna को योगी कह के बुलाते हैं, और हम तथाकथित Krishna भक्त योगी को आवारा, लफंगे, मतलब मैं थोड़े ठेठ भाषा में कहता हूँ, आप शुद्ध भाषा में कहते हैं राधा रमण गोपी चीरहरण। इसकी सिंपल ट्रांसलेशन है, वो एक लफंगे आवारा लड़कियों को छेड़ने वाले थे। अब ये कौन बोलता है? Krishna के सो कॉल्ड भक्त बोलते हैं, है ना। और इसकी रेफरेंस क्या है, प्रूफ क्या है? कहीं नहीं। उटपटांग ग्रंथों को उठा करके पॉपुलराइज करके बोला जाता है। तो महर्षि व्यास बार बार बोलते हैं Krishna एक योगी थे, यो योद्धा भी थे, वॉरियर भी थे, वो नॉलेजेबल भी थे, पर उनके जैसा योगी सन्यासी जीते जी दूसरा मिलना मुश्किल है।
तो योगी का डेफिनेशन क्या है? खुद Krishna गीता में कहते हैं, कहते हैं दुखेशु अनुद्विग्न मनः सुखेशु विगत स्पृह वीतराग भय क्रोध स्थितधीर मुनिरुच्यते। जो व्यक्ति सुख में भी उछले नहीं, बहुत ज्यादा एक्साइटेड ना हो जब खुशी हो, दुख में भी टूटे नहीं, किसी भी परिस्थिति में जिसका माइंड हमेशा इवननेस में रहे, बराबर रहे, वो व्यक्ति सन्यासी, योगी, साधु, जो भी आप कहें, एनलाइटेंड पर्सन कहलाता है। योगस्थ कुरु कर्माणि संगम त्यक्त्वा धनंजय। ये Krishna की भाषा में, Krishna खुद गीता में योग को डिफाइन करते हैं। हे अर्जुन, जो व्यक्ति किसी भी कर्म को डिटाच्ड होकर के उसके रिजल्ट पॉजिटिव मिले या नेगेटिव मिले, किसी भी हालत में इवन माइंडेड रहता है, वो योगी होता है। सिद्ध सिद्ध्यो समो भूत्वा समत्वम योग उच्यते। वो लाइफ में सक्सेसफुल हो या फेल हो, हर परिस्थिति में जो खुश रहता है वो योगी होता है। और ये योग की डेफिनेशन है Krishna की भाषा में, गीता में। और Krishna की लाइफ को आप देखेंगे, जन्म हुए जेल में, उनकी डेथ कहाँ हुआ? बिल्कुल सुनसान एक जंगल में, झाड़ियों में किसी अनजान शिकारी ने बाण चला दिया और वहीं उनका डेथ हुआ। Mahabharat के युद्ध ऑलमोस्ट अंत होने के पर है। कौरव के सारे बड़े-बड़े जो योद्धा मर चुके हैं, खास करके उनके बेटे गांधारी के मोस्ट ऑफ बेटे मर चुके हैं। तो गांधारी बहुत परेशान है। तो एक दिन उस Krishna उनसे मिलने गए किसी कारण से। जब Krishna गांधारी से मिलने गए तो गांधारी अंदर से जो उनका भड़ास भरा हुआ था कि उनको पता था कि मेरे सब बच्चों को मारने के पीछे पांडव इतने कारण नहीं है जितने उनके पीछे खड़ा हुआ ये Krishna जो सारे डिप्लोमेसी और वार स्ट्रेटेजी बनाता है, इसी के कारण मेरे बच्चे मरे हैं। अगर Krishna पांडवों के साथ नहीं होता तो शायद मेरे बच्चे जरूर जीत जाते, क्योंकि हमारे साथ भीष्म थे, द्रोण थे, कर्ण थे। उस समय के सबसे जो सबसे बड़े योद्धा, वार स्ट्रेटेजिस्ट दो थे, सब कौरव के साइड में थे। तो Krishna ही कारण है जिनके कारण मेरे बच्चों की मौत हुई। जब Krishna गांधारी से मिलने जाते हैं और उनके पैर छू के आशीर्वाद लेते हैं तो गांधारी उनको अभिशाप देती है कि तुम्हारे कारण आज ये मेरी दशा हुई, मेरे सामने मेरे बच्चे सब मारे जा रहे हैं और मैं तुम्हें अपनी सतीत्व के सारे बल पर मैं तुम्हें शाप देती हूं Krishna कि तुम भी जब मरो, तुम्हारे सामने तुम्हारे बच्चे मर रहे हो, तुम्हारे पोता पोतियां भी मर रहे हो, उनको देख करके तुम मरोगे।
अगर हमें कोई ऐसा अभिशाप दे हमारा क्या रिएक्शन होगा? हम कुछ बोले ना, ना बोले, पंद्रह दिन की नींद तो खराब होगी, कितनी टेंशन, स्ट्रेस होगा, एंजाइटी होगा। Krishna बड़े हंसते हुए बोले ऐसा ही होगा, चिंता मत करो। जो अपनी बर्बादी को भी उतनी ही खुशी से ले वही योगी कहलाता है। जो उनकी जिंदगी भर के संघर्ष आप देखेंगे, Mathura से गोप, गोप से गुरुकुल, गुरुकुल से फिर जो, जो जिनको राक्षस, मतलब आज की भाषा में कहें, मतलब राक्षस एक माइथोलॉजिकल वर्ड है पर जिसका लिटरेरी मीनिंग है जो माफिया, दुष्ट, बदमाश, इसी टाइप के गुंडे टाइप के लोग हैं, उन्हीं को प्राचीन काल में राक्षस ही कहा जाता था। वो सब इंसान ही होते थे, ऐसा कुछ नहीं। कंस भी Krishna के ही मामा, खुद के मामा थे, तो जरासंध भी इंसान ही था, शिशुपाल भी इंसान ही था। जहां जहां जिस जिसको मारा वहां पर वो खुद कहीं राजा नहीं बने, उन्होंने जो भी वहां सुइटेबल पर्सन है उसी को राजा बनाया और वो खुद आगे बढ़ते गए। और जब जरूरत पड़ी कि उनको खुद कहीं जरासंध के बार बार अटैक करने पर Mathura में रहना मुश्किल हुआ, तो Krishna और बलराम ने खुद एक छोटी सी सिटी बसाई dvarika में। वो आज भी आप अगर गुजरात की खाड़ी में जाएं, गल्फ में जाएं, तो Krishna के द्वारा, बलराम के द्वारा बसाया गया जो सिटी, अब वो समुंदर के नीचे उसकी आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस मिलते हैं, हजारों की संख्या में पूरी सिटी की एविडेंस मिलते हैं आज भी। तो वो एक आइलैंड था जो मेन लैंड से थोड़ा दूर था, और वहां पर उन्होंने अपनी सिटी बसाई। और जहां वो खुद राजा नहीं बने, ना बलराम राजा बने, उन्होंने वहां गणराज्य स्थापित किया। तो गणतंत्र आप डेमोक्रेसी को कहते हैं, वो डेमोक्रेसी नहीं थी, मे बी एंशिएंट इंडिया का उस समय का पहला एक डेमोक्रेटिकल सिस्टम बनाया, जो कि आज के हिसाब से ना हो, जहां बहुत सारे, जैसे आप कॉर्पोरेट सेक्टर में आपके डायरेक्टर्स होते हैं ना, बहुत सारे फील्ड के बहुत सारे डायरेक्टर्स होते हैं, उनमें एक जो होता है वो सीईओ बनता है या हेड करता है, पर डिसीजन मेकिंग में सबका रोल होता है। इसी को गणराज्य कहते हैं। जहां बहुत सारे डायरेक्टर्स टाइप के, जैसे सात्यकी, Krishna, बलराम और भी बहुत सारे लोग जिसको रूल करते थे, कोई राजा टाइप का व्यक्ति dvarika में एस्टेब्लिश नहीं किया उन्होंने। आप सौ गालियां दो या प्रशंसा करो, उनको कोई फर्क नहीं पड़ता। जब भी देखो Krishna मुस्कुराते हुए मिलते हैं। इसलिए आप जितनी भी Krishna के पिक्चर वगैरह देखते हैं, जो भी आर्टिस्टों ने पिक्चर बनाया है या मूर्ति बनाई है, वो सारे Krishna के मुस्कुराते हुए और बांसुरी के साथ।
ऐसा कभी हो सकता है कि आपके, आप कॉन्स्टेंटली जो भी आपके लाइफ में कंफ्लिक्ट है, प्रॉब्लम्स है, सिर्फ अपने नहीं दूसरों के लाइफ में भी आप इसको सॉल्व करते जाते हैं, आप स्ट्रेस फ्री हैं। तो Krishna उस तरह के व्यक्ति थे क्योंकि उन्होंने लाइफ में जो डुअलिटी होती है, सुख दुख, good bad, ups and down, ये, ये साथ साथ चलते हैं। और हम उन्हीं को सन्यासी कहते हैं जो डुअलिटी से ट्रांसेंडेंट हो जाए, अर्थात ये द्वंद्व से ऊपर उठ जाए। आम आदमी तो अच्छा हो तो खुश, बुरा हो तो दुख। जो इन अच्छा और बुरा की डुअलिटी से ऊपर उठ जाता है उसी को हम ज्ञानी, महात्मा, योगी, सन्यासी, बुद्ध शब्द से कहते हैं। और Krishna जीत में भी खुशी मनाने वाले हैं, हारने में भी खुशी मनाने वाले हैं। लाइफ को भी सेलिब्रेट करते थे, डेथ को भी सेलिब्रेट करते थे। हम जानेंगे डेथ को भी कैसे सेलिब्रेट करते थे। उनके अंदर जो प्यार और कंपैशन था, उसके बावजूद भी जहां जरूरत पड़े वो लड़ाई को नकारते नहीं थे, क्योंकि हिपोक्रेट नहीं थे। जहां सांप मगरमच्छ भरे पड़े हो और आप नॉन वायलेंस की झुंझुना बजाओ तो आप मारे जाते हो। हाँ, नॉन वायलेंस कहां होनी चाहिए? आपसे जो कमजोर है आप उनके प्रति वायलेंस मत करो। जो खुद प्रोटेक्ट नहीं कर सकते उनको प्रोटेक्शन दो। गरीबों को, असहायों को, हेल्पलेस को, जानवरों को, पशु पक्षियों को अपनी लालच के कारण मत मारो, अपनी ईगो के कारण मत मारो, अपने एंगर के कारण मत मारो। पर इट डजंट मीन, अब ये हिंदू शास्त्र, हिंदू शास्त्रों में जो वैल्यूज की डेफिनेशन है बहुत अलग है और Krishna उसी को डिफाइन करते हैं। जो उतने ही दयावान है जो, जो हेल्पलेस हैं, और उतने ही क्रूर हैं जो माफिया हैं, क्रिमिनल हैं। आप अगर क्रिमिनल्स को दया दिखाते हो, अगर आप बदमाशों के प्रति कंपैशन दिखाते हो तो दुनिया बर्बाद होता है। तो Krishna दया से भी भरे हुए व्यक्ति हैं और युद्ध के प्रति भी कोई उनकी नफरत नहीं है। उनके लिए अमृत हो या जहर हो, दोनों को वो बराबर के हिसाब से लेते हैं। और ये तभी होता है जब व्यक्ति सोशल अप्रिसिएशन को केयर नहीं करता, लोग क्या कहेंगे। जब आप इतने ऊपर उठ जाते हैं, लोग क्या कहेंगे उससे बड़ा है कि क्या सच है क्या झूठ है, क्या सही है गलत है, उस पर डिसीजन लें तो फिर आप महान बन जाते हैं। हमारी अच्छाई और बुराई कहाँ होता है ना, आम लोगों की, हमारी आम लोगों की जो अच्छाई और बुराई, अच्छा और बुरा के बेस पर डिसीजन हम नहीं लेते हैं। हमारी अच्छाई है कि लोग क्या कहेंगे, लोग बुरा मानेंगे तो नहीं करते हैं, लोग अच्छा मानेंगे तो करते हैं। तो हमारी अच्छाई बुराई दूसरों से डिसाइडेड होता है, पर जो महान होते हैं वो खुद डिसीजन लेते हैं बेस्ड ऑन द रियलिटी, क्या सच है क्या झूठ है। Shri Krishna खुद एनलाइटेंड थे, आइडियाज क्लियर था। अगर समझना है तो आप गीता पढ़ के समझ सकते हैं। कितना भी कोई उनको निंदा करने वाला हो, बुरा करने वाला हो, अच्छा करने वाला हो, वो अपने तरफ से कोई पार्शियलिटी नहीं रखते। हाँ, जहां बुरा है उस बुरा को चांस देते हैं, जितने देर तक उनको ठीक करने की कोशिश करना है कर सकते हैं, नहीं हो सकता है तो फिर वो उसके ऊपर एक्शन लेते हैं। पर वो जो एक्शन लेना वो समुदाय के, जनता की भलाई के लिए नहीं कि Krishna की अपनी कोई अहंकार होती है। और उनके चरित्र की जो वो इतने योद्धा होने पर भी ज्ञानी होने, ज्यादातर जो बहुत नॉलेजेबल होता है वो भी बहुत ज्यादा ईगो से भरा हुआ होता है, उसके मुंह में भी आप समझ सकते हैं कितना ईगो भरा है। वो बहुत बड़ा योद्धा होता है, उसके फेशियल एक्सप्रेशन भी अलग होते हैं। पर Krishna की जो बॉडी लैंग्वेज है, इट्स ऑलवेज विद स्माइलिंग। उसके लिए बड़ा खूबसूरत संस्कृत में एक गीत है, अधरम मधुरम वचनम मधुरम नयनम मधुरम हसितम मधुरम। मधुरम मतलब मिठास, हाँ? जिसकी फेस भी मिठास से भरा है, वाणी भी मिठास से भरी है। हृदयम मधुरम गमनम मधुरम मधुराधिपतेरखिलम मधुरम। इनके चलने में भी मिठास था, जिनके बोलने में भी मिठास था। वचनम मधुरम चरितम मधुरम वसनम मधुरम वलितम मधुरम चलितम मधुरम भ्रमितम मधुरम मधुराधिपते रखिलम मधुरम। जिनके कपड़ों में, चलने में, हंसने में, खेलने में, खाने में, पीने में, बातचीत करने में मिठास भरा हुआ था।
वेणुर्मधुरो, और मिठास का सबसे बड़ा इंस्ट्रूमेंट क्या होता है म्यूजिक में? बांसुरी होती है। वेणुर्मधुरो रेणुर्मधुरो पाणिर्मधुरो पादौ मधुरौ नृत्यं मधुरं सख्यं मधुरं मधुराधिपतेरखिलं मधुरम। उनकी दोस्ती में भी मिठास है, उनकी शत्रुता में भी मिठास है, उनकी डांस में भी, गाने में भी, सब जगह मिठास ही भरा है। वो Krishna की जो ओवरऑल कैरेक्टर, जीवन में कैसी भी परिस्थितियां आए, हर परिस्थिति में मिठास को भरे रखने वाले होते हैं। Krishna के बारे में जिस तरह के सोकल्ड Krishna भक्त उनको बदनाम करते हैं कि उनके सोलह हजार रानियां थी, गोपियों के साथ छेड़खानी करते थे, राधा प्रेमिका थी, और वो भी मामी थी, जिनका भी। और बाय the way मैं आपको बस वैसे ही इंफॉर्मेशन के लिए बता दूं, आजकल घर घर में राधा प्रसिद्ध है। जिन लोगों से आपने सुना उनसे ज़रा बस पूछ ही लीजिए, ये राधा नामक कैरेक्टर कौन से बुक में लिखा है, ये पूछिए प्लीज, कौन से बुक से आपने लिया? कहीं Mahabharat में नहीं। इवन Bhagavat जो Krishna को भी काफी बदनाम करता है, उसमें भी कहीं राधा नाम का कैरेक्टर नहीं। बारह सौ तेरह सौ साल पहले एक ब्रह्म वो Harivans Puran लिखा, जिसमें पहली बार राधा की रेफरेंस आती है। Krishna पाँच हजार दो सौ उनचास साल पहले पैदा हुए, बारह सौ साल पहले किसी ने लिखा, और वो Harivans Puran लिखेंगे, आपको शर्म आएगा जब पढ़ेंगे, कितनी अश्लील, कितनी गंदी चीजों में भरी पड़ी है Krishna के बारे में। कोई दुश्मन भी ऐसा ना लिखे, पर हम सब राधे Krishna करते जाते हैं। फिर बच्चों को कहते हैं परा पराए वो क्या कहते हैं, एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर ना रखना। कितने हिंदू अपने मंदिर में क्यों नहीं दावा करते हो Krishna के बगल में रुक्मिणी क्यों नहीं है? क्या ये षड्यंत्र नहीं है, कंस्पिरेसी नहीं है हिंदुओं के खिलाफ? क्यों Krishna और रुक्मिणी नहीं पूजे जाते हैं? राम सीता पूजे जा सकते हैं तो रुक्मिणी Krishna क्यों नहीं? क्या ये इंटरनल एनिमीज नहीं होते हैं जो एक पूरी सोसाइटी को गड़बड़ करता है? और उसका प्रमाण देखेंगे, हमारे धर्म में हजारों बाबा लोग हैं, जब भी पकड़े जाते हैं गलत काम करते समय सबसे बड़ा एग्जाम्पल क्या देते हैं? Krishna जी करते थे तो हम करें तो क्या हो जाए। तो Krishna को जानबूझकर इस लेवल पर लाए गए हजार बारह सौ साल पहले कि कुछ लोग बेईमानी कर सके और Krishna के नाम पर इल्जाम लगाया जा सके।
देवियों सज्जनों, Krishna खुद Mahabharat में कहते हैं, भाई मैं पक्का ब्रह्मचारी हूं, मेरी एक ही पत्नी है। और मैं आपको कुछ प्रमाण दिखाता हूं। ये Mahabharat के सौप्तिक पर्व का बारह अध्याय के उन्नीस और तीस श्लोक है। ब्रह्मचर्यं महत घोरम तीर्त्वा द्वादश वार्षिकम हिमवत् पार्श्वमास्थाय यो मया तपसार्जितः समान व्रतचारिण्यां रुक्मिण्यां यो न्वजायत सनत्कुमारस्तेजस्वी प्रद्युम्नो नाम मे सुतः। Shri Krishna अश्वत्थामा को कहते हैं सौप्तिक पर्व में कि मेरी एकमात्र पत्नी रुक्मिणी से विवाह करने के बाद हम पति पत्नी दोनों ने व्रत लिया कि बारह साल तक हम ब्रह्मचर्य का पालन करेंगे, अर्थात एक दूसरे से शारीरिक संबंध नहीं रखेंगे। और हम दोनों हिमालय में बारह वर्ष तक हमने ब्रह्मचर्य का पालन करके एक ही बच्चा पैदा किया जिसका नाम है प्रद्युम्न। वो सनत कुमार ऋषि जैसा तेजस्वी है, बिल्कुल मेरे जैसा है। Krishna खुद चिल्ला चिल्ला के बोलते हैं, अरे मेरे भक्तों, मैं ब्रह्मचारी हूं, क्यों मुझे आवारा बना के बुलाते रहते हो, मेरे साथ इतने बदनामी क्यों करते रहते हो। अब Krishna जिंदा होते तो केस भी कर देते, और किसके खिलाफ? Krishna के भक्तों के खिलाफ, जो Krishna को सबसे ज्यादा बदनाम करते हैं। बेचारे है नहीं ना, लिखने वाले महर्षि व्यास है, और हम जो मर्जी अपने महापुरुषों के साथ खिलवाड़ करते हैं, महात्माओं के साथ, भगवानों के साथ। Krishna को चरित्र को समझना है। एक दो चीज और देखिए, Krishna की जो जो महान होते हैं, जो योगी होते हैं, उनकी जो मॉडेस्टी, विनयशीलता, जैसे जैसे हमारा पोस्ट पावर या सोशल अप्रिसिएशन बढ़ता है, हमारे अंदर ईगो बढ़ता है। पर जो एनलाइटेंड होते हैं वो किसी भी ऊंचाई पर पहुंचे, वो हमेशा डाउन टू अर्थ बने रहते हैं। Mahabharat में युधिष्ठिर जब सम्राट बने, इंद्रप्रस्थ बनाया और उसके लिए एक बड़ा राजसूय यज्ञ किया। तो राजसूय यज्ञ किया तो जितने दुनिया भर के आसपास के राजा लोग थे सबको इनविटेशन मिला, जो भी बड़े लोग थे सबको आए, लाखों हजारों लाखों की अरेंजमेंट था, बड़ा सा राजसूय यज्ञ ऐसे ही होता है। और उस यज्ञ में एक रिचुअल होता है, उसका नाम होता है अग्रपूजा। जो सबसे ज्यादा रेस्पेक्टेबल पर्सन हो उस समय का, उसकी पूजा मतलब उसको रिसीव करते हैं। तो बहुत लोगों की डिस्कशन हुआ कि कौन, भीष्म थे, द्रोण थे, और भी व्यास थे, महर्षि व्यास खुद कंटेम्प्ररी हैं, और भी बहुत सारे ऋषि मुनि, इवन इंक्लूडिंग राजा महाराज सेनापति, हर हर तरह के फील्ड के अलग-अलग लोगों का पूरी बायोडाटा खंगाली गई। फिर जो Krishna का भी डिस्कशन हुआ, इवन बलराम भी उस समय काफी ज्यादा, अ, उनकी रेस्पेक्ट था। तो जो एक सम्मति बनी, हर व्यक्ति उसमें राजी हुआ कि Krishna को ही इसके लिए हम अग्रपूज्य के रूप में एक्सेप्ट करते हैं और वो उन्हीं का, अ, वो जो भी सेरेमनी होगी उनको रेस्पेक्ट करने का। जब Krishna को बताया गया उन्होंने नकार दिया। और जब काम डिवीजन हो रहा था, काम बांटे जा रहे थे कि इतना बड़ा प्रोग्राम में हर राजा महाराज सबको कुछ ना कुछ काम मिलेगा, अब Krishna ने जो काम चुना, और जो काम चुना बोले इस यज्ञ में जो भी ऋषि मुनि लोग आएंगे या राजा महाराज अतिथि आएंगे, उनके पैर धोने का काम मैं करूंगा। बड़ा आदमी वो होता है जो पैर दूसरों का धोता है, जो धुलवाता है वो छोटा होता है। जो दूसरों का पैर छूता है वो बड़ा बनता है, जो पैर दिखा के छुलवाता है वो छोटा हो जाता है। आजकल तो बाबा लोग पैर सामने रख देते हैं, आओ जी भाई धूल छू कर जाओ, है ना। Krishna ने चूज किया मैं सबका पैर धोने का काम लूंगा। लोगों ने मना किया, पर Krishna है, सब रिस्पेक्ट करते हैं, तो सबने माना। इसी तरह विराट सभा में, विराट राजा के सभा में, तो आपको पता है जो उनको तेरह साल तक जंगल में, बारह साल तक यज्ञ में, जंगल में रहना था और एक साल उनको अज्ञातवास हिडन जगह पर रहना था, क्योंकि यही उनका कंडीशन था कौरवों के साथ। अगर वो फेल हो जाए तो फिर दोबारा बात तेरह साल तक रहेंगे। तेरह साल पूरा हो गया, ये दुर्योधन अब राज्य देने को तैयार नहीं, तो कौन जाए message लेकर के उनको बताए कि देखो पांडवों के तरफ से हमने तेरह साल पूरा कर दिया है, अब उनका राज्य उनको वापस कर दो। कोई भी मैसेंजर जा सकता था, पांडवों के बहुत सारे लोग थे। तो Krishna हिमसेल्फ चूज, वो अपने आप चूज किया कि मैं दूत बन के जाऊंगा। दूत बनने को भी वो तैयार थे, कितने बड़े उस समय कंटेम्प्ररी जो भी उनके लोग थे सबसे हर कोई उनको रिस्पेक्ट करता है, पर वो हर काम वो चूज करते हैं जो <coughs> जिसको हम नॉर्मली छोटा काम मानते हैं। Mahabharat की लड़ाई में जो वॉरियर्स होते हैं, ध्यान रखिए, जो वॉरियर्स होते हैं ना, ये उनके लिए एक प्राउड मोमेंट होता है। क्या? लड़ाई में लड़ना और आगे रहना।
वॉरियर की ट्रेनिंग ऐसी है। Krishna ने क्या चूज किया, वो भी वॉरियर थे, वो चेरिएटर बने, साथी बने, ड्राइवर बने। डेफिनेटली जो चेरिएटर बनेगा वो वॉरियर से तो थोड़ा कमजोर होगा ना। अब उनके लाइफ में आप देखेंगे, जहां भी कोई भी वो काम को कभी ना छोटा समझा ना बड़ा समझा, जो उनको दिल किया वो किया, पर जहां स्वाभिमान की बात आई वहां अड़े रहे। एक इंटरेस्टिंग श्लोक आपको दिखाते हैं। तो स्टोरी है कि Krishna पांडवों का message लेकर के कौरवों के पास पहुंचे दुर्योधन की राजसभा में। मीटिंग वगैरह हुई, जो भी बातचीत हुई, तो दुर्योधन ने कहा कि आप हमारे गेस्ट हैं तो खाना हमारे साथ ही खाइए राजमहल में। Krishna का यह स्टेटमेंट है, इंग्लिश में भी पढ़ लीजिएगा, आपके भी लाइफ में काम आएगा। संप्रीति भोज्यानि अन्नानि आपद भोज्यानि वा पुनः न च संप्रियसे राजन न चैवापद गता वयम। दुर्योधन देखो, किसी के घर में खाते हैं ना, दो दो कारणों से किसी के घर में व्यक्ति खाता है, या तो प्यार से बुलाए, या भूखा हो, प्यासा हो, डिस्ट्रेस में हो, कोई ऑप्शन ना हो, मतलब मजबूरी हो। दुर्योधन ना तुमने प्यार से बुलाया ना मैं भूखे मरे जा रहा हूं, तो तुम्हारे घर से तो मैं खा नहीं सकता है। जहां आपको लगे ये प्यार से बुलाया है तो जरूर खाओ, मांग के भी खाओ, या तो हम सचमुच परेशानी में हैं तो तो भी खाओ। इन दोनों के अलावा दूसरों के घर में खाने का कोई सेंस नहीं बनता। Krishna ने नकार दिया, दुर्योधन तुम तो हमें प्यार से बुलाते नहीं हो, तुम्हारे छल और कपट है। तो विदुर ने बुलाया, स्टोरी तो आपको पता है। विदुर थे तो मंत्री थे, पर वो उनकी रहन सहन बहुत, क्योंकि वो बड़े ज्ञानी थे, विद्वान थे, तो उनकी रहन सहन भी बहुत सीधा साधा था। तो उनके घर में गए, जो भी साग भात था हल्का फुल्का खाए, राजमहल का खाना उन्होंने छोड़ दिया। अगर आप Shri Krishna की जीवन बचपन से देखें, ऐसा कोई दिन नहीं होता था, इवन लड़ाई के मैदान में भी, जहां वो सुबह और शाम दोनों टाइम प्रार्थना, संध्या, उपासना ना करते हो। हम हिंदू लोगों तो छोड़ चुके हैं और पुरुष लोग तो बिल्कुल ही छोड़ चुके हैं। बड़ी थोड़ा ये फीलिंग होती है, थोड़ा इंफीरियर फील होता है। ये पूजा पूजा सब औरतों का काम है, बैठते भी नहीं, हवन में भी बैठे ना, वो थोड़ा पत्नी समझाती है, जरा कपड़े ढंग के पहन के बैठ जाओ, तो अकड़ में रहते हैं। हिंदू पुरुषों की बात कर रहा हूँ, स्त्रियां तो चलो थोड़ी भक्ति रखते हैं।
Shri Krishna की एक एक भी दिन ऐसा कभी Mahabharat में प्रमाण नहीं मिलता कि वो सुबह शाम संध्या उपासना, और अगर घर में हो तो अग्निहोत्र यज्ञ, जो उस समय की जो पूजा प्रार्थना की पद्धति। और यहां तक कि बड़ी इंटरेस्टिंग चीज देखिए, Mahabharat की लड़ाई में जिस दिन अभिमन्यु को मारा गया, और आपको पता है डिटेल स्टोरी में नहीं जाएंगे, अर्जुन को दूर ले लिया गया था, कौरवों की तरफ से स्ट्रेटेजी बना के अर्जुन को बहुत दूर ले लिया गया था। तो लड़ाई करने के लिए कोई था नहीं, तो अभिमन्यु को भेजा गया और अभिमन्यु वो, वो चक्रव्यूह में मारा गया। जब अर्जुन शाम को वापस आया, पता चला तो वो बिखर पड़े और वो जा रहे थे अपने भाइयों से मिलने के लिए, अपनी छावनी में मिलने के लिए टूटे हुए थे। Krishna ने अर्जुन को लिया, साथ में उनको पकड़ा और जाने से पहले बोला चलो शाम हो गया है, संध्या कर लेते हैं फिर चलेंगे। संध्या समझते हैं, सुबह शाम जो प्रार्थना होती है, दोनों अर्जुन को बैठा के दोनों ने प्रार्थना की, फिर मिलने गए। ये एग्जाम्पल इसीलिए मायने रखता है, लड़ाई का मैदान है, व्यक्ति टूटा हुआ है, उसका बेटा मर चुका है, तब भी Krishna उसको संध्या करने के लिए मजबूर करते हैं, संध्या कराते हैं। परमात्मा की उपासना बहुत जरूरी है जीवन में। विराट की राज्य से हस्तिनापुर की ओर जाते हैं, सात आठ दिन। उस समय तो कोई गाड़ी घोड़ा होता नहीं, ए गाड़ी तो होते नहीं थे, या तो घोड़े से जाते थे, हाथी से, या पैदल जाते थे, या रथ से। रास्ते में जहां जहां शाम होती थी वहां संध्या उपासना करते थे, विश्राम करते थे, अगले दिन सुबह फिर संध्या उपासना करके चलते थे। और सेम चीज हमने बड़ा देखा है, वाल्मीकि रामायण की आजकल क्लास भी हमारे यहाँ चल रही है, अरण्य कांड तक, जिनको इंटरेस्ट है ज्वाइन कर सकते हैं। राम की भी वही है, ऐसा कोई दिन लगा नहीं जाता, नगा नहीं जाता जिस दिन सुबह या शाम वो प्रभु भक्ति या प्रभु की उपासना नहीं करते थे या करते हैं। Shri Krishna इतने फाइट लड़ाई की, पर कभी सत्ता के साथ, एस्टेब्लिशमेंट के साथ नहीं दिया। जो सप्रेस्ड हैं, जिनके साथ इनजस्टिस हुआ है, हमेशा उन्हीं का साथ दिया। लाइफ जर्नी चलती रही, बहुत ह्यूमिलिएशन भी सहना पड़ा अलग अलग सिचुएशन में, प्यार भी उनको बहुत मिला, पर वो उससे उन्होंने अपने लाइफ में कोई कंप्रोमाइज नहीं किया। जहां जिसकी जरूरत है साथ दिया, वो द्रौपदी हो, वो पांडव हो, वो शिशुपाल के द्वारा तड़पाए गए लोग हो, जरासंध के द्वारा तड़पाए गए हजार राजाओं को उन्होंने छुड़वाया जरासंध को मार के। और सोलह हजार ये जो रानियों की बात भी आप गपते हैं ना, बोला आपके बाबा लोग जो आपको गप सुनाते हैं, सोलह हजार जो रॉयल गर्ल्स हैं, जो प्रिंसेस हैं, जिनको जरासंध ने कब्जा कर रखा था, उनको छुड़वाया। छुड़ा करके अपने अपनी जगह जो जिसको जो भेजा, वही सोलह हजार का रेफरेंस मिलता है। उनकी राजनीति में अपना कोई स्वार्थ नहीं, दूसरों के जीवन के लिए जिया। और जिसको जहां मारा, जिस राजा को, उसके जगह कंस को मारा तो उनके पापा अग्रसेन को, उग्रसेन को राजा बनाया। जरासंध को मारा तो उसके बेटे सहदेव को राजा बनाया। कौरव पांडव में कौरवों का विनाश हुआ तो पांडव राजा बने। शिशुपाल को मारा तो उसके बच्चे को राजा बनाया। खुद कहीं चाहते तो कहीं भी राजा बन जाते, और अपने लिए भी कोई जगह उन्होंने छोड़ी नहीं है। और एट the end जब Krishna और बलराम की, आपको पता है वो Hindi में एक कहावत है, दिल्ली मुंबई में ज्यादा चलता है, वो रईस माँ बाप के बिगड़े हुए औलाद है ना। तो क्या होता है ना, जब माँ बाप बहुत पावरफुल हो जाते हैं, बहुत सारे जगह बच्चे बिगड़ जाते हैं। वो दिल्ली में बोलते हैं, जानता नहीं हूँ मैं कौन हूँ, जानता नहीं हूँ मैं कौन हूँ, मतलब मैं किसी बड़े का बाप बेटा हूँ। Krishna और बलराम की प्रसिद्धि के कारण उनके फैमिली में जो यदुवंश और वृष्णि वंश के लोग थे, वो भी इसी तरह के अकड़ने लग गए थे। किसी भी साधु सन्यासियों को ह्यूमिलिएट करना, लोगों के साथ बदतमीजी करना, गुंडागर्दी करना, ये उन्होंने शुरू कर दिया। देवियों सज्जनों, ये बहुत जानने लायक, समझने लायक है। जब Krishna को लगा कि मेरे जीते जी मेरे खानदान के लोग मेरे नाम पर इतने परेश हुड़दंग मचा रखें, मेरे मरने के बाद क्या-क्या करेंगे, तो उन्होंने ये मेक श्योर किया कि मेरे जीते जी मेरे खानदान उजड़ जाए, कि मेरे पीछे मेरे नाम पर कोई हेल्पलेस या अच्छे लोगों पर टॉर्चर ना करे। वो कहानी दूसरी है, हम डिटेल में नहीं जाऊंगा। और यदुवंश उजड़ा, अपने सामने उजड़ा, Krishna ने देखा, और, और कोई होता तो बिखर जाता, पर वो अपने सामने अपने खानदान को उजड़ते हुए देखा और उजड़ते देने दिया। और एट the end जब सब तरह से सब कुछ सुन हो चुका है, Krishna खुद बुजुर्ग हो चुके हैं, 125 साल के एज में, थके हारे जंगल में किसी झाड़ियों में अकेले पड़े हैं, क्योंकि ना फैमिली में कोई बचा है, खानदान में Mahabharat की लड़ाई के कारण लाखों करोड़ों लोग मारे जा चुके हैं, कहीं लेटे हुए हैं जंगल की झाड़ियों में। और एक शिकारी को लगा कि शायद कोई हिरण है, उन्होंने पैर देखा हिलते हुए, तो उन्होंने बिना देखे बाण मार दिया और Krishna के पैरों में बाण लगा, पर वो बाण जहरीला था, मतलब शिकारी लोग वो जहर उसमें घोल के मारते हैं, और जहरीले बाण के कारण Krishna ने देह त्यागा। पर शिकारी जब पहुंचा, देखा Shri Krishna खुद स्वयं है, उसने माफी मांगा। Shri Krishna ने हंसते हंसते उसको माफ कर दिया और वहीं उन्होंने प्राण त्यागा। देवियों सज्जनों, जिसका जन्म जेल में हो, जिसकी मृत्यु अनजान किसी जंगल में अनजान शिकारी के द्वारा हो, जिसकी जिंदगी में कोई अपना घर नाम का चीज ना हो, कॉन्स्टेंटली मूवमेंट में हो, यहाँ से वहाँ, वहाँ से वहाँ, और जिन्होंने गीता जैसे यूनिवर्सल ग्रंथ हमारे सामने रखा, जिनकी जीवन त्याग, योग, संन्यास, वैराग्य से भरा हो, ऐसे Krishna की जीवन को हम सेलिब्रेट करते हैं Janmashtami में। आप सबको ये गर्व होना चाहिए, आप Krishna के वंशधर हैं, आप उस कल्चर से बिलोंग करते हैं जहां कभी Krishna पैदा हुआ था, राम पैदा हुए थे। आप सबको आपके Krishna Janmashtami के बहुत बहुत बधाई हो। इसी के साथ विराम करता हूं। ओम शांति शांति शांति। Thank you very much.
Channel को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो अच्छा लगे लाइक भी जरूर करें।